Hello everybody, welcome to your favorite channel for NEET biology preparation, the BioWorld. Ladies and gentlemen, हम लोगों ने अपने आखिरी लेक्चर में, मतलब हम लोग यस्टरडे के लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ जो इंसानों में पाया जाता है। डिफिकल्ट टू अंडरस्टूड, लेकिन आपने ये सारी चीज़ें जो कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं, milk teeth, deciduous teeth, permanent teeth और अट्ठाईस थर्टी टू टीथ कौन सी एज में डेवलप हो जाता है, ट्वेंटी फोर ईयर्स में, देन एटीन ईयर्स में कौन सा टाइप ऑफ डेंटेशन या कौन सा डेंटल फार्मूला अप्लाई होता है, हेटेरोडोंट टाइप ऑफ टीथ क्या होता है, देन सबसे लास्ट में कौन सा दांत आते हैं, तो सबसे लास्ट में जो दांत आते हैं उसको हम लोग बोलते हैं third molar. We always call it as a third molar बोलते हैं, इसको हम वेस्टिजियल टीथ बोलते हैं या हम इसको विजडम टीथ बोलते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि ये बचपन से फंक्शनल लेस टीथ है। Yes sir, it is a functional less, इसका कोई भी फंक्शन नहीं होता है, चबाने के काम में नहीं आता है। तो आज हम आगे बढ़ते हैं, टीथ के एक पार्ट है और उसके बाद हम लोग टंग के बारे में बात करेंगे। ये ट्रिक्स था जो हमने बताया था, B B L, bone bone ligament, वो एक बोन को दूसरे बोन से कनेक्ट कर जाता है, देखो यही तो लिगामेंट कहलाता है। बहन टर्न टू मॉडल का मतलब ये होता है कि बोन को मसल से अटैच कर जाएगा, वही तो देखो टेंडॉन कहलाएगा। समझ में आएगा? तो I think this particular part is also very very clear to you, है ना? ओके, ये डाइजेस्टिव सिस्टम है, ब्यूटीफुल डायग्राम है, इसका डायग्राम हम ड्रॉ करेंगे आने वाले वक्त में। डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम हाथ से कैसे ड्रॉ करते हैं वो हम सीखेंगे। um, आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि ये जो सारा पार्ट है स्लाइड का, oral cavity, mouth, buccal cavity, heterodont, diphyodont, ये everything is going to be done. इसको हम विजडम टीथ भी बोलते हैं, थर्ड मोलार को, ये पार्ट भी हमने बता दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, इसमें हम लोग टाइप ऑफ टीथ के बारे में बात करते हैं। This is called incisor, this is called canine, this is called premolar और ये लास्ट में मोलार है। ये भी आपको पता चल गया है uh, अब तक। यस सर, ओके। अब हम लोग आज के लेक्चर में इस पर्टिकुलर डायग्राम के बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखा हुआ है एनाटॉमिकली। ये जो एनाटॉमिकली होता है, हमारे दांत जो होते हैं, आप इस इमेज को ध्यान से फोकस कीजिए। अगर आप इस इमेज को ध्यान से फोकस करेंगे तो एनाटॉमिकली जो एक्सटर्नली हमारे दांत, एक्सटर्नली देखो हमने यहाँ पे टाइटल में लिखा है एनाटॉमिकली का मतलब हम लोग होता है इंटरनली बात कर रहे हैं। इंटरनली का मतलब क्या होता है? इंटरनली का मतलब क्या होता है कि हम लोग अपने दांत को लॉन्गिट्यूडनली कट करेंगे। वर्टिकल सेक्शन में हम हमारे दांत को कट करेंगे। वर्टिकल सेक्शन में कट करेंगे तो ये लेयर दिखाई देता है। Layer number one is called as a enamel. Yes sir, layer number one is called as a इनेमल, ये यहाँ पे रहा। Then layer number two is called as a dentine. Layer number three is called as a pulp cavity. Yes sir, is that clear? लेकिन अगर नीट ने आपको पूछा एनाटॉमिकली नहीं, नीट ने अगर आपको पूछा कि एक्सटर्नली टीथ के कितने रीजन्स होते हैं, तो एक्सटर्नली हमारा जो दांत होता है उसके तीन एरिया होते हैं। क्राउन वो हिस्सा होता है जो वाइट पार्ट होता है और वो हमको इजी तरीके से विजिबल है। नेक वो हिस्सा होता है जो गम के कांटेक्ट में है, और रूट वो होता है जो कंप्लीटली इस बोन के अंदर इंसर्टेड है। ये बोन कौन सा बोन है सभी को मालूम है कि it is a alveolar bone. तो ये एक अल्वियोलर बोन है, सभी को ये, सभी बच्चों को ये बात पता है, alveolar bone. Yes sir, this is nothing but the alveolar bone जो आपको अच्छे से पता है। यस सर, ओके। सो, um, अब आपको ये सीखना है कि हमारा जो दांत है एनाटॉमिकली इसके तीन लेयर होते हैं। जो सबसे बाहर का लेयर होता है उसको इनेमल बोलते हैं, मिडल का लेयर होता है डेंटाइन होता है, और इंटरनल लेयर सबसे अंदर का जो लेयर होता है उसको हम लोग पल्प कैविटी बोलते हैं। तो इनेमल, इनेमल जो होता है, ये जो वाइट शाइनिंग पार्ट है, ये इस प्लेनेट का, सॉरी इस बॉडी का, इस BIOWORLD का, इस बॉडी का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट केमिकल है। ये स्ट्रॉन्गेस्ट टिश्यू नहीं है। यस सर, स्ट्रॉन्गेस्ट टिश्यू जो होता है हमारे बॉडी में वो बोन होता है। कौन होता है बच्चों? बोन होता है। लेकिन स्ट्रॉन्गेस्ट सब्सटेंस है, ये सेल से नहीं बना हुआ है। यस सर, ये जो व्हाइट सब्सटेंस है, जो दांत का जो शाइनिंग पार्ट है, शाइनिंग पार्ट है, शाइन कर, करने वाला पार्ट है, इसको हम लोग इनेमल बोलते हैं। इनेमल आउटर मोस्ट लेयर है और ये आपके बॉडी में एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है, है ना। And it is the hardest substance produced by your body and our body. So इस बात को हम लोग लिखेंगे। क्या क्या मिश्रा सर ने बताया? Enamel is the outermost layer है and it is the shining part, ये एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है and it is the hardest substance to be synthesized by our body. Then there is a dentine part. दूसरा जो पार्ट होता है, ये, ये फर्स्ट पार्ट है। Then we move on to second part is called as a dentine. जब हम लोग डेंटाइन के बारे में बात करते हैं बच्चों, तो डेंटाइन आपके दांत का मेजर परसेंटेज है। नीट आपको पूछेगा which part of our your teeth is going to have the major component. So major component हमेशा डेंटाइन रहेगा एंड, uh, पल्प कैविटी जो होती है, uh, वो सबसे इनर पार्ट होगी। यस सर, तो चलो इन तीनों लेयर के बारे में हम लोग बात करते हैं। Yes sir, so anatomically, uh, ana-, anatomically let us go anatomically, एनाटॉमिकली या हम इसको बोल सकते हैं इंटरनली, इंटरनली हमारे जो दांत होते हैं it has three very important layer, three layers, three layers of teeth is going to be present, three layers of teeth is going to be present. हमारे दांत के तीन इंपॉर्टेंट लेयर्स हैं जो आपको पता होना चाहिए। जो सबसे पहला और इम्पोर्टेंट रीजन है इसको हम लोग बोलते हैं इनेमल। जब लोग, जब हम लोग इनेमल के बारे में बात करते हैं, इनेमल हमारे दांत का it is the outer most layer, ये आउटर मोस्ट है। It is ectodermal in origin, so it is ectodermal, ectodermal in origin. Ectodermal in origin आपको समझता है मेरे प्यारे बच्चों, आपकी बॉडी में जो भी है, आपकी जो पूरी बॉडी जो आप देख पा रहे हो ना, वो पूरी बॉडी तीन लेयर से बनी हुई है। Ectoderm, ectoderm, mesoderm, mesoderm and endoderm, endoderm. आपको ये जान के ताज्जुब होगा, ताज्जुब होगा मतलब <laughs> सरप्राइज होगा कि आपका जो दांत होता है ना वो तीनों लेयर से बना होता है। यस सर, आपके बॉडी में बहुत ही कम चीजें होती हैं जो तीनों लेयर से बनती हैं, है ना। उसमें से, उसमें से जो रेयर चीज होती है, अ, वो आपका दांत है। आपका जो दांत है, हमारा जो दांत है, हमारा जो टीथ है, वो एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है, मीजोडर्मल इन ओरिजिन है और एंडोडर्मल इन ओरिजिन है। तो पल्प कैविटी है, अ, ए, अम, अम, एंडोडर्मल ओरिजिन नहीं है, मतलब दो डुअल ओरिजिन है। कितने ओरिजिन है? दो ओरिजिन है। हमारे बॉडी में, अ, जो एपिथेलियल टिश्यू होता है वो तीनों लेयर से बनता है, मतलब वो ट्रिपल ओरिजिन है। एक्टोडर्म से भी एपिथेलियल टिश्यू बनता है, मीजोडर्म से भी एपिथेलियल टिश्यू बनता है और एंडोडर्म से भी एपिथेलियल टिश्यू बनता है। लेकिन हमारा जो दांत है वो तीन लेयर से बनता है, अ, सॉरी तीन में से दो लेयर से बनता है, Ectoderm and mesoderm. So NEET पूछेगा कि कौन सा बॉडी का जो लेयर है वो आपके दांत को फॉर्म नहीं करता है, नहीं करता है, तो आपको नाम देना है एंडोडर्म। यस सर, ये we go. सो ये आउटर मोस्ट है, it is ectodermal in origin and, uh, it is the hardest substance. ये, ये बहुत ही शाइनिंग करने वाला पार्ट है। It is a, it is a shiny part and it is the hardest substance to be, hardest substance to be produced by the body. It is the hardest substance. It is the hardest substance to be produced by your body. मतलब ये हमारे बॉडी का हार्डेस्ट सब्सटेंस है, ऐसा आपको समझना है। अब सवाल उठता है कि ये जो इनेमल है इसको सिक्रीट कौन करता है? तो आपके दांतों में स्पेशल सेल्स होते हैं एक्टोडर्मल, उस सेल को हम बोलते हैं अमीलोप्लास्ट। अमीलो, अमीलोब्लास्ट, प्लास्ट नहीं ब्लास्ट, ब्लास्ट करेंगे। यस सर, अमीलोब्लास्ट, ये जो सेल्स हैं अमीलोब्लास्ट इस इनेमल को फॉर्म करते हैं। Ameloblast synthesize this, synthesize this, समझ में आया? ये सिंथेसाइज करते हैं। चलो लेडीज एंड जेंटलमैन, हम लोग बी पार्ट के बारे में बात करते हैं। इनेमल क्लियर हो गया है। Enamel is the outermost layer, ectodermal in origin, shiny part है, hardest substance to be produced by our body and it is going to be secreted by the ameloblast cell. याद रखना, ये हम लोग, अम, जब आप ट्रूमैन सॉल्व करेंगे जो एलिमेंट्री बायोलॉजी है उसमें अमीलोब्लास्ट ब्लास्ट से रिलेटेड एमसीक्यूज जरूर पूछे जाएँगे। Ladies and gentleman, we move on to dentine. हम लोग डेंटाइन के बारे में बात करते हैं। जब हम लोग डेंटाइन के बारे में बात करते हैं, dentine, so it is going to be the, ये जो डेंटाइन है it is going to be the middle, ये मिडल लेयर है। Yes sir, and it is mesodermal in origin, mesodermal, it is mesodermal in origin. इसका ओरिजिन जो है वो मीजोडर्मल इन ओरिजिन है। Yes sir, is that clear? And it is the major part. जो टीथ होता है वो मैक्सिमम इसी लेयर से बना होता है। So it is a major part of teeth, it is a major part of teeth. याद रखना, अगर हमने आपको बता दिया हुआ है कि, अ, इनेमल जो होता है वो अमीलोब्लास्ट के द्वारा सिंथेसाइज किया जाता है, तो डेंटाइन, डेंटाइन का मतलब होता है ये डेंटाइन कौन से, अ, सेल्स के द्वारा सिक्रीट किया जाता है। So there is a cell called odontoblast. Yes sir, odontoblast. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं डेंटाइन जो होता है it is secreted by the dentine is synthesized by odontoblast. Odontoblast इसको बनाएगा।
यस सर, ओडोंटोब्लास्ट इसको सिंथेसाइज करेगा, ओडोंटोब्लास्ट इसको बनाएगा। Is that clear? So I think, uh, this particular part is also very very clear to you, है ना बच्चों? अब हम लोग मूव ऑन करते हैं सी पार्ट के बारे में, पक्का? उसके बाद हम एक बार, अ, रिपीट कर लेंगे तीनों। देन सी पार्ट होता है, इसको हम लोग प्यार से बोलते हैं पल्प कैविटी। पल्प का मतलब क्या होता है? पल्प का मतलब जैसे आप, अ, अ, मैंगो का पल्प होता है, एप्पल का पल्प होता है, पल्प का मतलब होता है जो सॉफ्ट पार्ट रहता है। सो, आपके दांतों का हार्डेस्ट हो गया इनेमल, सेकेंड पार्ट हो गया डेंटाइन, जो पल्प कैविटी है। यस सर, जरा पल्प कैविटी को ध्यान से देखने की, अ, कोशिश करेंगे। धन्यवाद आपका। देखिए ये जो पल्प कैविटी होती है ये सॉफ्टेस्ट पार्ट है। सबसे पहली चीज तो ये, ये सॉफ्ट पार्ट है। पूछो ये सॉफ्ट क्यों है? क्योंकि इसके अंदर आपके बॉडी का जो सॉफ्टेस्ट टिश्यू है वो है। हमारे बॉडी का सॉफ्टेस्ट टिश्यू कौन है? हार्डेस्ट बोन है। हार्डेस्ट टिश्यू बॉडी का बोन है। सॉफ्टेस्ट टिश्यू कौन है? ब्लड है, ब्लड। तो यहाँ पे ब्लू कलर देख रहे हो, ब्लू कलर को हम लोग हमेशा वेन बोलते हैं और रेड कलर को हम हमेशा आर्टरी बोलते हैं और ग्रीन कलर को हम हमेशा लिम्फ बोलते हैं और येलो कलर को हम हमेशा नर्व्स बोलते हैं। यस सर, नर्व्स बोलते हैं, पक्का। तो यहाँ पे ग्रीन कलर तो दिखाया नहीं है, बट, uh, आपको चाहिए तो आप ऐसा कुछ हम लोग, सॉरी, हम लोग ऐसा हल्का हल्का कुछ, uh, हल्का हल्का ड्रॉ कर सकते हैं अगर चाहिए तो, otherwise it is fine. Yes sir. तो पल्प कैविटी में ब्लड सप्लाई है और इसलिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। यस सर, नर्व सप्लाई भी है, लिम्फ का सप्लाई भी है। तो इस चीज़ को हम लोग जरा यहाँ पे लिख देते हैं। ये भी गो लेडीज एंड जेंटलमैन, ये जो पल्प कैविटी होती है, पल्प कैविटी, ये जो पल्प कैविटी होती है, it is the inner, inner part of the teeth, inner most part of teeth, inner most part of teeth, ये आपके दांत का इनर मोस्ट पार्ट है। It is mesodermally derived, mesodermal in origin, origin में ये मीजोडर्म है। आपके बॉडी में जो, अ, बॉडी होती है वो तीन लेयर से बनी होती है, outer ectoderm, middle mesoderm, inner endoderm. तो ये मीजोडर्मल इन ऑरिजिन है, इस बात को आपको समझना होगा, है ना। ये भी मीजोडर्मल इन ऑरिजिन है और ये भी मीजोडर्मल इन ऑरिजिन है, तो कंफ्यूजन मत करना। हाँ, दो लेयर से बनता होता है। एनिमल जो है वो एक्टोडर्म से बना होता है और डेंटाइन और पल्प होता है वो मीजोडर्म से बना होता है। एकदम सिंपल है। Yes sir, uh, it is provided with the blood vessels, so it is going to be provided, provided with blood vessels. इसमें ब्लड वेसल्स है, provided with the blood vessels, lymph vessels and nerves. इसके अंदर नर्व्स का सप्लाई भी है। तो I think all this parts are very very clear to you. आपको ये पार्ट क्लियर हो गया है। यहाँ पे हम लोग टीथ का जो पार्ट है वो खत्म करते हैं, है ना। I hope आपको कोई भी डाउट नहीं है इसमें। कोई डाउट है आपको इनेमल डेंटाइन पल्प कैविटी में? नहीं। जैसा भी है आप मुझे कमेंट कीजिए। यस सर, यस सर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इनेमल डेंटाइन पल्प कैविटी आप हमेशा याद करना, एनाटॉमिकली भी याद करना, और आगे बढ़ते हैं अब। लेडीज एंड जेंटलमैन, ये इंटरनल स्ट्रक्चर था जो हमने कवर कर दिया हुआ है। हाँ, हमको थोड़ा डेंटल डीके के बारे में बात करनी है, तो एक लाइन में, एक स्लाइड में हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। यस सर, ओके। दांत का सड़ना कैसे होता है, दांत को, दांत का सड़ना कैसे होता है, how this process is going to be coordinated और ये प्रोसेस कैसे होगा, जरा एक शॉर्ट में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले होता क्या है एग्जैक्टली, आपको ट्वाइस ब्रश करना है, आपको दांत को सलामत रखना है। हमेशा याद रखना, आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो आपकी खुद की बॉडी है। मम्मी उसके बाद इंपॉर्टेंट है, पापा उसके बाद इंपॉर्टेंट है। आपके बॉडी, आपके साथ जो सबसे ज्यादा समय तक आपके साथ रहने वाली है वो आपकी बॉडी है। तो आपको हर एक ऑर्गन का ख्याल रखना होगा। हर एक ऑर्गन को ख्याल रखने के लिए अलग-अलग मैकेनिज्म होते हैं। जब मैं पूरा फिजियोलॉजी पढ़ाऊंगा तो मैं उस समय आपको बताऊंगा कि इस ऑर्गन का ख्याल कैसे रखेंगे। फिलहाल हम लोग, बारी किसकी है, दांत की बारी है। दांत का ख्याल आपको कैसे रखना चाहिए। Rule number one, brush twice, brush twice, twice brush करना है आपको, है ना। खाना खाने के बाद आपको इमीडिएटली ब्रश कभी भी नहीं करना है। खाना खाने के बाद आपका जो दांत होता है ना, सबसे ज्यादा कमजोर होता है। तो उस समय आपने ब्रश किए ना तो आपके दांत जल्दी से गिरने वाले हैं, ऐसा समझ लेने का, गैस कर लेने का ऐसा, है ना। आपको ब्रश ट्वाइस करना है खाना खाने के 45 मिनट्स बाद। एटलीस्ट अगर आपको बहुत ही घाई है, 45 मिनट्स गैप होना चाहिए आपको खाना खाने के बाद ब्रश करने के लिए। ये जो आप दो बार ब्रश करते हैं ना, उसमें से एटलीस्ट एक बार, अब दो में से एक बार, वन टाइम, वन टाइम आपको, आ, one time brush with the finger, brush with finger. वो दंत मंजन होता है ना, मंजन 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 मालूम है, मंजन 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 करना है आपको, और उसमें आपको रब करना है, रब गम्स, आपको गम्स को रब करना है। यस सर, क्योंकि कोई भी ब्रश है, चाहे वो कोलगेट हो, चाहे वो पेप्सोडेंट हो, चाहे वो सेंसोडाइन हो, वो आपके गम का कुछ भी भला नहीं करता है, गम को मसाज करता ही नहीं है। अरे बाबा, रूट पे फोकस करना है, रूट पे फोकस करना है। आप क्राउन पे अगर फोकस करोगे, ये क्राउन के एरिया पे फोकस करोगे तो आपका दांत मजबूत नहीं होने वाला है। आपको किस पे फोकस करना है? गम पे, क्योंकि गम के नीचे रूट है तो उसको मसाज देना पड़ेगा आपको। Yes sir, is that clear? Third important point, eat everything. Eat ऐसी कोई भी ऐसी चीज आप खाओ जो आपके बॉडी टेम्परेचर से बिलोंग करती है। यस सर, गरम गरम खाना मुंह में डाल लिया और ठंडा ठंडा आइसक्रीम मुंह में डाल लिया। आइसक्रीम खाओ तो थोड़ा सा मेल्ट करके खाओ ताकि वो बॉडी टेम्परेचर एक करीबन twenty five twenty degree Celsius twenty two से ऊपर उसका टेम्परेचर होना चाहिए आइसक्रीम का। ऑब्वियसली वो आइसक्रीम पानी हो जाएगा, बट <clears throat> मुझे बताना बहुत ज़रूरी है कि आपको ऐसा करना बहुत ज़रूरी होता है, <clears throat> है ना। आ, आप थोड़ी सी हार्ड चीज़ें भी खा सकते हैं, आ, कच्चा चीज़ें आपको दांत को खाने की आदत होनी चाहिए। Eat raw, eat raw food, raw food जो हार्ड है, है ना, कच्चा चना लिया चबा रहे हो ऐसा, तो थोड़ा उसको टफनेस तैयार होता है। अब ये सारी चीज़ें हैं जो बेसिक चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताया हुआ है। फिलहाल हम लोग आपको क्या बात करने वाले हैं, फिलहाल हम लोग आपके लेक्चर में इस पर्टिकुलर क्लास में बात करने वाले हैं डेंटल डीके, दांतों का सड़ना कैसे होता है, डेंटल डीके। यस सर, तो ऐसे आप दांतों का ख्याल रख सकते हैं। जब हम सर्कुलेशन पढ़ाएंगे तो हार्ट कैसे का ख्याल रखना है, और जब हम किडनी पढ़ाएंगे तो किडनी का ख्याल कैसे करना है हम आपको जरूर बताएंगे। हम पूरे जाते हैं, आगे जाते हैं। डेंटल डीके कैसे होता है, मेरे प्यारे बच्चों, अच्छे बच्चों, सोबर बच्चों, इधर भगो। जब आपको दांत का ख्याल रखना है, डेंटल डीके ख्याल कैसे रखना है वो मैंने बता दिया पहले चार पॉइंट्स में। फिलहाल हम लोग क्या बात करने वाले हैं कि आपको दांत सड़ता कैसे है। तो सबसे पहले जो फूड पार्टिकल होते हैं, सबसे पहले फूड पार्टिकल्स जो होते हैं वो आपके टीथ में लॉज होते हैं। लॉज मतलब अटक जाना, लॉज मतलब अटक जाते हैं। यस सर। देन उनका एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, वो खाने खाने को anaerobic respiration by bacteria, bacteria वहाँ पे आके एनारोबिक रेस्पिरेशन करते हैं और produce organic, produce organic acid, organic acid produce करते हैं। यस सर। अब ये जो ऑर्गेनिक एसिड प्रोड्यूस हुए हैं, ये, ये जो ऑर्गेनिक एसिड यहाँ पे जो प्रोड्यूस हुआ है, ऑर्गेनिक एसिड जो यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ है, यस सर, ये जो ऑर्गेनिक एसिड यहाँ पे जो प्रोड्यूस हुआ है, वो ऑर्गेनिक एसिड अब क्या करता है, हमेशा याद रखना, एसिड और कैल्शियम एक दूसरे के दुश्मन है। जहाँ पे एसिड रहेगा वहाँ कैल्शियम नहीं रहेगा, और जहाँ पे कैल्शियम रहेगा वहाँ पे एसिड नहीं रहेगा। Yes sir, they produce organic acid and, uh, ये जो ऑर्गेनिक एसिड होते हैं ये डीमिनरलाइजेशन करता है। डीमिनरलाइजेशन, डीमिनरलाइजेशन का मतलब ये होता है it will remove calcium from the enamel, it will remove calcium from enamel. Yes sir, and, uh, progressively आपका टीथ डैमेज हो जाता है। प्रोग्रेसिवली, प्रोग्रेसिवली इस तरीके से, प्रोग्रेसिव तरीके से आपका जो टीथ होता है, teeth get damage, teeth get decay, इस हिसाब से आपका दांत सड़ता है। तो ये पहला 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 पार्टिकल ऐसा होगा, पहला ये ऐसा डेंटल डीके में जो सबसे पहली चीज आएगी वो ऐसी होगी, फिर ये एडवांस डीके होगा, अंदर जाएगा। अगर इनेमल आपका डिस्ट्रॉय होता है, ये इनेमल डिस्ट्रॉय हो गया है, यस सर, तो आपको आपके दांत सेंसिटिव हो जाएँगे, ज़्यादा गर्म ज़्यादा ठंडा खाओगे तो यहाँ पे सेंसेशन का एहसास होगा। Is that clear? पक्का? अब आपको ये समझना है अच्छे से कि, अ, देन आगे क्या होता है, अ, ये डेंटाइन की तरफ जाता है। अब आपको दर्द सुपर, सुपर मोस्ट दर्द होता है, और फिर आपको पल्प में जाता है, अब आप बच नहीं सकते, आपको सीवियर होता है। तो डेंटाइन में जब पहुँचता है तो हम उसमें, अ, उसको जो भी रिपेयर करवाते हैं या डॉक्टर के पास जाते हैं, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, उतना काम करवाते हैं। Yes sir, is that clear? Then doctor take care of that teeth. Yes sir. तो ये डेंटल डिके का प्रोसेस होता है। तो ये डेंटल डिके आखिरी पार्ट था इस पर्टिकुलर टॉपिक का, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया हुआ है। I hope आपको ये समझ में आ गया है।
बिना किसी डाउट के मैं पढ़ाता हूँ, बच्चों को डाउट नहीं आता है, इसलिए आप लोग कोई सवाल नहीं पूछते हैं। I hope आपको ये बात समझ में आ गई। ये हमारे लिए कुछ माइनर टॉपिक है, मेजर टॉपिक नहीं है, एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है। यस, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग बात करते हैं, या ये डेंटल फार्मूला है, ये डेंटल फार्मूला आपको पता होना चाहिए कुछ इस तरीके से। तो मेरा आपको सवाल है कि ये डेंटल फार्मूला किसका है, तो अगर हम आप इसका जवाब देंगे तो ये डेंटल फार्मूला है चाइल्ड का, चाइल्ड का। यस सर, तो इसको हम लोग बोलते हैं temporary teeth. This is called as a temporary teeth, या हम इसको डेसीडुअस, हम इसको डेसीडुअस टीथ भी बोलते हैं। यस सर, हम इसको डेसीडुअस टीथ भी बोलते हैं। तो I think this particular part is very clear. ये जो है, ये this particular teeth is of permanent teeth, आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे हमने मेंशन किया हुआ है ये परमानेंट टीथ है। तो all this examples are very clear. अगर कोई भी एडल्ट है, अठारह साल का है, two by two incisor, one by one canine, तो यहाँ पे जो टू बाय टू होगा वो कौन होगा, two by two is going to be premolar, then two by two is going to be molar. तो ये जो फॉर्मूला है, ये जो फॉर्मूला आप देख सकते हैं, है ना, ये जो फॉर्मूला आपको दिखाई दे रहा है, this formula is always belong to 18 years. ऐसा 18 इयर्स का जो बंदा है उसके अंदर आएँगे। तो फिलहाल आप इस स्टेज में हैं और आप आगे जाके इस स्टेज में जाएँगे या इस स्टेज में कुछ लोग पहुँच गए रहेंगे, और इस हिसाब से आगे बढ़ता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, अब हम लोग जा रहे हैं बात करने, we gonna talk about the tongue. हम लोग टंग के बारे में बात करने। गुस्ताखी माफ, बट ये मैंने डायग्राम कल रात को ही बना दिया था। Yes sir, I have drawn this diagram. Obviously ये हैंडमेड डायग्राम है और आपको ये डायग्राम क्लियर है। आप सबको ये डायग्राम ड्रॉ करना है। डायग्राम ड्रॉ करते वक्त कैसे ध्यान में रखना है, आप इसको देखने की कोशिश कीजिए। इट इज ओरिजिनल डायग्राम जो मैंने ड्रॉ किया हुआ है। तो आपको यहाँ पे टंग ड्रॉ करना है। This is nothing but the tongue. Yes sir, is that clear? फिर आपको यहाँ पे ये सेंटर पॉइंट डिसाइड करना है, ये दो लाइन मारनी है। यस सर, ये कटिंग है, तो ये सरफेस कट है, इसको हम लोग सल्कस टर्मिनलिस बोलते हैं। फिर यहाँ पे एक और लाइनिंग मारनी है, है ना, तो ये सल्कस टर्मिनलिस है, ये जो लाइन है ये डोमिनेंटली दिखाई देता है। ये आपके दांत का पोस्टीरियर पार्ट है और ये जो आपके दांत का है वो एंटीरियर पार्ट है। सो हम क्या करते हैं, हम इस एंटीरियर पार्ट को हाईलाइट कर देते हैं। एंटीरियर पार्ट है, and this is going to be the posterior part. ये पोस्टीरियर पार्ट है। Yes sir, it is going to be the posterior part, it is going to be the anterior part. ये पार्ट भी आपको क्लियर हो गया है, है ना। बच्चों को समझ में बिल्कुल नहीं आता है कि एंटीरियर वर्ड का मतलब क्या होता है, पोस्टीरियर वर्ड का मतलब क्या होता है। तो रेड रिबन में आप मीनिंग लिखिए। एंटीरियर वर्ड जब भी, भी बायोलॉजी में आएगा, एंटीरियर वर्ड जब भी, भी बायोलॉजी में आएगा, एंटीरियर का मतलब होता है क्लोज टू माउथ। लिखो ना, अरे लिखते क्यों नहीं, क्लोज टू माउथ, है ना। और पोस्टीरियर वर्ड का मतलब, ये कई बार ये वर्ड आएगा बायोलॉजी में, कई बार, है ना। जब तक फिजियोलॉजी खत्म नहीं होता, ह्यूमन फिजियोलॉजी, ये वर्ड आते ही रहेंगे, आते ही रहेंगे। पोस्टीरियर का मतलब होता है away from, away from mouth, away from mouth. Anterior का मतलब होता है close to the mouth and posterior का मतलब होता है away from the mouth. Yes sir, anterior का मतलब होता है close to mouth and posterior का मतलब होता है अवे फ्रॉम माउथ। ठीक है, I think this particular part is very clear. तो आपको समझ में आ गया है कि आपको ये डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है। आपको ये लेयर लेना है, ऐसे ड्रॉ करना है, फिर सेंटर में सल्कस टर्मिनलिस ड्रॉ करना है, फिर यहाँ पे ये लिंगुअल टॉन्सिल है, टॉन्सिल के बारे में हम बात करेंगे आगे जाके। देन, uh, यहाँ पे ये कुछ स्ट्रक्चर्स है वो ड्रॉ करने हैं, जो कि uh, जिसको हम, uh, पैपिले बोलते हैं, इसके बारे में भी हम बताएंगे। और फिर आगे सब आप ड्रॉ कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं, मेरे ख्याल से इजी टू ड्रॉ डायग्राम, है ना। चलो अब हम टंग के बारे में एक्सप्लेन करना चालू करते हैं। जब हम टंग के बारे में बात करते हैं, अभी अभी आपने टंग का डायग्राम देखा था, तो टंग आपका, टंग का क्या डेफिनेशन आप बताना चाहेंगे दुनिया को? आप टंग का डेफिनेशन या टंग के बारे में क्या बताना चाहेंगे? सबसे नंबर वन पॉइंट है, जो हमारा जो टंग होता है, tongue is a triangular musculo sensory glandular voluntary organ. Repeat करता हूँ, रिपीट नहीं करता हूँ, लिखता हूँ। तो सबसे पहला ये डेफिनेशन है जो आपके टंग का डेफिनेशन है, है ना। तो ये जो टंग होता है, it is always going to be triangular, it is always going to be triangular, it is going to be triangular, musculo, musculo sensory, musculo sensory, musculo sensory, glandular है, and it is voluntary, it is going to be voluntary. तो ये नंबर वन पॉइंट है जो आपको क्लियर हो गया है। ये ट्रायंगुलर है, यस सर, मस्कुलो है मतलब मसल से बना हुआ है, सेंसरी है क्योंकि ये टेस्ट, टेस्ट को सेंस कर सकता है, है ना। अगर चाय गर्म है तो आपकी टंग बता सकती है, अगर दाल में नमक ज़्यादा है तो आपकी टंग बता सकती है, अगर दाल खराब हो गई है तो आपकी टंग बता सकती है, मतलब ये सेंस कर सकती है। ग्लैंडुलर है, म्यूकस प्रोड्यूस कर सकती है, और वॉलंटरी है, आपकी जुबान आपके कंट्रोल में है। वॉलंटरी वर्ड का मीनिंग लिखिए प्लीज, वॉलंटरी, वॉलंटरी वर्ड का मीनिंग लिखिए। वॉलंटरी का मतलब होता है in control, in control of will power. आपके विल पावर कंट्रोल में जो भी चीज होती है उसको हम वॉलंटरी बोलते हैं। यस सर, आप क्या बोलना चाहते हैं वो आपके कंट्रोल में है ना, तो आपकी जुबान वॉलंटरी है। डेफिनेशन के बारे में बात करते हैं, it is a triangular, yes sir, musculo sensory glandular voluntary.
Yes sir.
Voluntary का मतलब आपको समझ में आ गया है, आप अपनी जुबान से क्या बोलना चाहते हैं तो वो चीज आपके कंट्रोल में है ना। यस सर, दिल का धड़कना कंट्रोल में है, दिल धड़क रहा है। किडनी, किडनी का ब्लड को फिल्टर करना ये आपके कंट्रोल में नहीं। सांस, सांस को रोकना आपके कंट्रोल में नहीं। तो बहुत सारी एक्टिविटी हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं, वो ऑटोमेटिकली हो जाती हैं, उसको हम वॉलंटरी नहीं, उसको इनवॉलंटरी बोलते हैं। और इनवॉलंटरी का उल्टा होता है वॉलंटरी। वॉलंटरी का मतलब हमारे विल पावर कंट्रोल में है, वॉलंटरी का मतलब होता है हमारे विल पावर कंट्रोल में है, और इनवॉलंटरी का मतलब होता है हमारे विल पावर कंट्रोल में नहीं है। जिंदगी की राह में आगे बढ़ते हैं और थोड़ा फटाफट बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट इज, uh, हमारा ये जो टंग होता है, everybody focus on this particular diagram. हमारा ये टंग है, दिस इज our tongue, और ये जो हमारा टंग है it is going to be attached here. हमारा ये जो टंग है, टंग का जो अंडर, अंडर का सरफेस है, नीचे का सरफेस है, वो एक, अ, फोल्ड ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन से अटैच है। ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, आप, अ, मिरर में भी जाके देख सकते हैं। आप मिरर में जाइए, टंग को ऊपर कीजिए, मोबाइल से उसका वीडियो शॉट लीजिए, अ, सेल्फी, सेल्फी लेके, और फिर उस वीडियो को देखिए, तो यहाँ पे म्यूकस मेम्ब्रेन दिखाई देगा जो आपके लंग, अ, आपके टंग को अटैच करके रखता है, वो आपके टंग के अंडर सरफेस पे प्रेजेंट है। सो ये पॉइंट भी है, वो हम लोग लिख देते हैं। So tongue is attach, Tongue is attach attached to, tongue is attached to lower surface, lower surface, lower surface by, by fold of mucous membrane, by fold of mucous membrane, by fold of mucous membrane. और इसको हम लोग कॉल्ड करते हैं फ्रेन्युलम लिंगुए। क्या बोलते हैं हम इसको? फ्रेन्युलम लिंगुए बोलते हैं। Frenulum, frenulum linguae, we call it as a frenulum linguae. इसको हम फ्रेन्युलम लिंगुए बोलते हैं, पक्का? So I think this particular part is very clear, है ना? इसको हम फ्रेन्युलम लिंगुए बोलते हैं। ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। Yes sir, is that clear? पक्का? क्या बोलते हैं हम इसको? फ्रेन्युलम लिंगुए बोलते हैं। तो I think this concept is very clear. Frenulum word का मतलब होता है फोल्ड और लिंगुए का मतलब होता है टंग। तो फोल्ड ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन जो आपके टंग को अटैच करके रखता है उसको हम लोग बोलते हैं। यस सर। अम, टंग, अब हम लोग टंग के पोस्टीरियर सरफेस के बारे में बात करने वाले हैं। यस सर, यहाँ पे फोकस कीजिए इस डायग्राम पे। आपके डायग्राम, आपका जो टंग है इसके दो हिस्से होते हैं, दो पार्ट होते हैं, posterior part and there is a anterior part. There is the posterior part and there is a anterior part. Anterior part and there is a posterior part. तो ये पार्ट के बारे में जरा हम लोग डिस्कस करते हैं। एवरीबॉडी फोकस हियर। हमारा जो, अ, टंग होता है, <clears throat> हमारा जो टंग होता है, टंग के पोस्टीरियर पार्ट पे, टंग के पोस्टीरियर पार्ट पे, टंग का जो पोस्टीरियर पार्ट होता है, अ, इसके पास इन्वर्टेड वी शेप लाइनिंग होती है। यहाँ देखिए आपको वी दिखाई दे रहा है, ये वी दिखाई दिया। देखो वी एक्चुअली में ऐसे होता है, दिस इज कॉल्ड वी, लेकिन ये उल्टा वी है, इन्वर्टेड वी है। So tongue on the posterior part shows inverted V shaped, inverted V shaped, inverted V shaped furrow. यहाँ पे फूरो प्रेजेंट है, inverted V shaped furrow, फूरो वर्ड का मतलब क्या होता है? फूरो वर्ड का मीनिंग लिखो प्लीज। फूरो वर्ड जब भी बायोलॉजी में आएगा, फूरो वर्ड का मतलब होता है सरफेस कट, मतलब कटिंग होता है, सरफेस कट। क्या सर? फूरो वर्ड का मतलब होता है सरफेस कट। तो ये जो सरफेस कट है, ये जो इन्वर्टेड वी शेप्ड स्ट्रक्चर है, इसको हम सल्कस टर्मिनलिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको? We called, we called sulcus terminalis. We always call it as a sulcus terminalis बोलते हैं हम इसको। यस सर, हम इसको सल्कस टर्मिनलिस बोलते हैं। तो आई थिंक ये चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए, इसको हम सल्कस टर्मिनलिस बोलते हैं। पक्का क्लियर है? तो ये तीन पॉइंट है जो मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है। अब सल्कस टर्मिनलिस यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको देख लीजिए, ये सल्कस टर्मिनलिस है। पक्का हंड्रेड परसेंट क्लियर है? वेरी गुड। अब हम लोग, अ, आगे जाते हैं, आगे के पॉइंट के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे पॉइंट नंबर थ्री है। नाउ यहाँ पे मूव ऑन करते हैं, हम लोग पॉइंट नंबर फोर के बारे में बात करते हैं। पॉइंट नंबर फोर में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, हमारा जो टंग का जो सरफेस है, इसके ऊपर ना स्मॉल प्रोजेक्शंस है। आप टंग क्लीन करो, टंग, टंग क्लीनर से टंग को क्लीन करो, उसके बाद आप मिरर में जाके देखो। हाँ, मिरर में जाके आप देखोगे तो आपके टंग पे, आपके टंग के सरफेस पे ऐसे पॉइंटेड है, ऐसे पॉइंटेड चीजें होती हैं। ये पॉइंटेड आपको दिख रहा है, ये डॉट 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 चीजें होंगी। ये डॉट डॉट जो स्ट्रक्चर है उसको हम पेपिला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेपिला बोलते हैं। Surface of tongue has little projection called papillae. Surface of tongue has little, surface of tongue has a little projections, has little projections. ये जो लिटिल प्रोजेक्शन है, अ, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? We call it as a papillae. तो पेपिले वर्ड का मतलब क्या होता है? लिटिल प्रोजेक्शंस, छोटे छोटे पॉइंटेड दाने। ये पॉइंटेड <clears throat> ये पॉइंटेड दाने आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। यस सर। अब ये जो पॉइंटेड दाने होते हैं वो चार टाइप के होते हैं। सबसे पहला होता है नंबर वन वेलवेट। डायग्राम पे फोकस कीजिए, इधर इधर फोकस कीजिए। पहला होता है वेलवेट, दूसरा होता है फोलिएट, तीसरा होता है फिलीफॉर्म, चौथा होता है फंगीफॉर्म। यस सर, बोलो मेरे साथ, मुंह से बोलो, मुंह से बोलो, चुप नहीं बैठो। Velvet, foliate, filiform, fungiform. Fungiform मतलब फंगीफॉर्म मतलब फंगाई की जो स्पोर्स होते हैं ना उसकी तरह ये थोड़े बड़े होते हैं। यस सर। फिलीफॉर्म का मतलब होता है फील करने वाले, बहुत ही छोटे होते हैं, ये स्मॉलेस्ट होता है। फोलिएट का मतलब होता है पत्ते जैसा, ये पत्ते जैसा निकला हुआ है ऐसे। फोलिएट का मतलब पत्ते जैसा। वेलवेट, ये सर्कुलर है और ये लार्जेस्ट पैपिले है और सबसे पोस्टीरियर साइड में प्रेजेंट है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? Is the concept is very very clear, है ना? नाम बोलो, circumvallate, foliate, filiform, fungiform. I think all this concepts are clear. आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये जो, um, स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है, पैपिले, पैपिले जो होते हैं, these are four type, they are going to be four type इनके पाए जाते हैं। यस सर। चलो वन बाय वन सभी टाइप के बारे में बात करते हैं। Number A, velvet, वे, वैलेट, वैलेट, वेलवेट नहीं, <laughs> वैलेट, वैलेट, वैलेट पैपिले। जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है, ये जो वैलेट पैपिले है ये 8 से 12 नंबर में पाया जाता है। आप काउंटिंग करो, 1 2 3 4 5 6 7 8, यस सर। तो ये 8 से 12 नंबर में पाया जाता है। Eight to twelve, eight to twelve in number. ये पहली चीज है जो आपको समझ में आनी चाहिए, eight to twelve in numbers है। आ, इसके पास ना टेस्ट बड प्रेजेंट होता है। So there is a taste bud is going to be present. Taste bud जो होता है वो यहाँ पे 100 टेस्ट बड मालूम है ना, जो टेस्ट बताते हैं, टेस्ट बड जो आपको टेस्ट बताता है, सॉल्टी है, स्वीट है, सोर है, बिटर है। यस सर। टेस्ट बड, अ, जो होता है, एक, एक जो वैलेट होता है, ये जो एक है, इसके अंदर 100 टेस्ट बड होते हैं। Taste buds are going to be present, taste buds are going to be present, और करीबन हंड्रेड, हंड्रेड टेस्ट बड पर वैलेट, एक वैलेट में 100 taste buds are going to be present. ये लार्जेस्ट पैपिले है, it is the largest papillae, it is the largest papillae, ये लार्जेस्ट पैपिले। अब ए हो गया है, अब हम लोग बात करेंगे बी के बारे में। बी हम लोग बात करने वाले हैं ये वाला स्ट्रक्चर, दैट इज फॉलिएट। तो इसको हम लोग बोलते हैं फॉलिएट पैपिले, फॉलिएट पैपिले बोलते हैं हम इसको। जब हम इसको फॉलिएट पैपिले बोलते हैं, फॉलिएट पैपिले, फॉलिएट वर्ड का मतलब क्या होता है? आम, ये लीफ जैसा होता है, बट ये इंसानों में नहीं पाया जाता है, ये रैबिट में पाया जाता है। Yes sir, it is degenerated in human being. तो मैं यहाँ से ग्रीन कलर में लिखता हूँ, it is not developed in human being, not developed not developed in human, ये ह्यूमन में डेवलप्ड नहीं है, नंबर वन चीज। And it is going to be degenerate, it is degenerate, है ना, ये डीजनरेट हो जाता है, ह्यूमन में ये डेवलप नहीं हो पाता है। यस सर, तो इसको हम लोग बोलते हैं फॉलिएट पैपिले, है ना। अब हम लोग मूव ऑन करते हैं सी के बारे में, हम नेक्स्ट पेज पे सी के बारे में बात करेंगे। Yes sir, ladies and gentleman, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टेस्ट बड है। यस सर, यस सर, ये जो डॉट डॉट स्ट्रक्चर होते हैं, एक टेस्ट, टेस्ट बड जो होते हैं वो कुछ इस हिसाब से होते हैं, इसको गस्टेटरी रिसेप्टर्स बोलते हैं, टेस्ट बड बोलते हैं। ये टेस्ट पोर है, टेस्ट की ओपनिंग है, यहाँ पे कोई भी नमक आएगा, सॉल्ट आएगा, स्वीट आएगा तो ये ब्रेन को पता चलेगा। यहाँ पे नस है, नर्व्स है, क्रैनियल नर्व्स है, देखो नर्व्स है, नर्व्स, न्यूरॉन, न्यूरॉन, नर्व्स, है ना। तो चलो हम, अ, तीसरे के बारे में बात करते हैं। तीसरा जो है उसको हम लोग बोलते हैं फिलीफॉर्म पैपिले, सी पार्ट हम बोलते हैं फिलीफॉर्म पैपिले, फिलीफॉर्म पैपिले। जब हम लोग फिलीफॉर्म पैपिले के बारे में बात करते हैं, ये स्मॉलेस्ट है एंड मोस्ट न्यूमरस है, तो मैं लिखता हूं it is the smallest and most numerous. ये स्मॉलेस्ट है एंड स्मॉलेस्ट होने के साथ साथ ये मोस्ट न्यूमरस है। ये कोनिकल है, it is going to be conical है, है ना, and, uh, mainly, uh, present near the centre, ये, uh, नियर द सेंटर प्रेजेंट होता है, mainly present, mainly present near centre, mainly present near centre में ये प्रेजेंट होता है। यस सर, इसका फंक्शन क्या होता है बच्चों? इसका जो फंक्शन होता है, it act as a tactile receptor. इसका जो फंक्शन होता है वो टेस्ट बड नहीं होता है, है ना, इसके पास टेस्ट बड नहीं होते, ये टेस्ट नहीं करता है। यस सर, टेस्ट नहीं करता है तो क्या काम करेगा? Uh, they have tactile, tactile receptor, they have tactile receptor. मतलब अगर कोई इसको टच करेगा तो आपको पता चलेगा। अगर, अगर चाय, पानी, कॉफी, बिस्किट, लड्डू आपकी जुबान को टच करेगा तो आपको पता कैसे चलता है कि आपकी जुबान को लड्डू ने टच किया? बिकॉज ऑफ फिलीफॉर्म पैपिले की मदद से। यस सर, चलो एवरीबॉडी फोकस here, है ना।
यहाँ फोकस कीजिए। They have a tactile receptor. Tactile receptor का मतलब होता है टच रिसेप्टर। टच रिसेप्टर इसका मतलब होता है टच रिसेप्टर, है ना। No taste bud, no taste bud, क्योंकि ये बहुत ही छोटा है, स्मॉलेस्ट है, इसलिए यहाँ पे टेस्ट बड नहीं हो सकते हैं। Yes sir, is that clear? So I think this particular part is also very clear to you, है ना। अब हम लोग, अ, मूव ऑन करते हैं, right now we move on करते हैं अगले टाइप के बारे में। यस सर, अगला जो टाइप है उसको हम लोग बोलते हैं फंगी फॉर्म। क्या बोलते हैं हम इसको? एवरीबॉडी फोकस here. हम लोग बात करते हैं अभी, अ, लास्ट टाइप और डी टाइप के बारे में बात करने वाले हैं। यस सर, ये जो डी टाइप होता है, ये जो डी टाइप होता है इसको हम बोलते हैं फंगी फॉर्म। क्या बोलते हैं हम इसको? Fungiform papillae. Yes sir, fungiform papillae. जब हम लोग फंगी फॉर्म के पैपिले के बारे में बात करते हैं तो नंबर वन पॉइंट है जो आपको समझ में आना चाहिए, इट इज लेस न्यूमरस। ये लेस न्यूमरस है, मतलब इनकी जनसंख्या बहुत ही कम है, है ना, न्यूमरस नहीं है, बहुत ज्यादा नहीं है। न्यूमरस का मतलब होता है ज्यादा नंबर में पाया जाने वाला, लेस न्यूमरस का मतलब कम नंबर में पाया जाता है। Larger than filiform, so they are going to be larger than filiform. ये लार्जर देन फिलीफॉर्म है। Yes sir, most numerous at tip, आपकी जुबान के जो टिप है उस पे ज्यादा प्रेजेंट है। Most numerous, numerous at tip, आपकी जो जुबान है उसके टिप पे ज्यादा प्रेजेंट है। हर एक, अ, जो फंगी फॉर्म होता है उस पे फाइव टेस्ट बड होते हैं। Five taste, five, five taste buds are going to be present per fungiform, per fungiform. हर फंगी फॉर्म में फाइव टेस्ट बड होते हैं। कौन कौन से टेस्ट, अ, यहाँ पे नजर आते हैं? यस सर, टेस्ट को डिटेक्ट करते हैं। Yes sir, they detect, uh, four type of taste. तो वो, वो, अ, फंगी फॉर्म का पॉइंट नहीं है, है ना। तो फंगी फॉर्म के पॉइंट क्लियर हो गए हैं। लेस न्यूमरस है, लार्जर देन फिलीफॉर्म है, मोस्ट न्यूमरस एट द जुबान के टिप पे प्रेजेंट है, फाइव टेस्ट बड प्रेजेंट होते हैं पर। अब हम लोग बात करते हैं फंक्शंस ऑफ द टेस्ट के, अ, फंक्शंस ऑफ टंग के बारे में। ट-, टंग के फंक्शंस के बारे में बात करते हैं। Here we go ladies and gentleman, functions of Functions of tongue, हमारे जुबान के फंक्शंस के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला फंक्शंस, अ, हमारी जुबान का होता है it help in detection of taste. So हम लिख देते हैं इसको डिटेक्शन ऑफ टेस्ट। कौन-कौन से टेस्ट हम लोग टेस्ट कर सकते हैं? Salt, salty, sour, sweet, sweety, bittery, bitter. देखो बीटर का मतलब होता है कड़वा, नहीं बीटर का मतलब होता है तीखा, सोर का मतलब होता है कड़वा, ये एसिडिक होता है, एसिडिक होता है और ये स्ट्रॉन्ग टेस्ट होता है, स्ट्रॉन्ग, अ, टेस्ट होता है इसका। मीठा और सॉल्टी सबको पता है, आप लिख लीजिए। सोर का मतलब होता है एसिडिक टेस्ट आएगा और बिटर का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग टेस्ट आएगा। यस सर, स्ट्रॉन्ग टेस्ट आएगा। लिख लिया है, वेरी गुड, मैं मिटा रहा हूँ। नाउ सेकेंड फंक्शन क्या है? Second function it help in chewing. Tongue हमको चीविंग में मदद करता है। सो हेल्प इन चीविंग, हमको चीविंग में हेल्प करता है। नंबर तीसरा फंक्शन स्वलोइंग में मदद करता है। हेल्प इन स्वलोइंग, स्वलोइंग में मदद करता है। नंबर फोर, आई थिंक ये इजी पॉइंट है, आपको समझ में आ रहा है। अ, हमारा जो टंग है वो यूनिवर्सल टूथ पेस्ट है, नहीं टूथ ब्रश है ना। अगर आपका ब्रश गायब हो गया है, आप ट्रैवल कर रहे हो, तो आप ब्रश कैसे कर सकते हैं? हम्म, आप टंग से ब्रश कर सकते हैं। So it act as universal, universal toothbrush, universal tooth brush की तरह ये काम करेगा। Number five, it play important role in speech, ये स्पीच में रोल प्ले करेगा। Number six, capture prey, capture prey, हम लोग प्रे को कैप्चर नहीं करते वैसे, <laughs> ये हमारा फंक्शन नहीं है। रेप्टाइल और फ्रॉग करता है। वॉल लिजर्ड को देखा है, मच्छर को कैसे अंदर लेते हैं? या तो आपने वो, अम, अम, वो ऋतिक रोशन की मूवी थी, उसमें रेप्टाइल आइसक्रीम खाते हैं, पता नहीं था, एक मूवी देखा था, याद नहीं आ रहा है। Reptile, reptile and frog tongue का इस्तेमाल करते हैं और मॉस्किटो को खाते हैं। यस सर। नंबर सात, फेंटिंग, फैंटिंग, फैंटिंग का मतलब, फैंटिंग का मतलब होता है ये जो डॉग होते हैं अपनी, अपनी जुबान से फैंटिंग करते हैं। फैंटिंग वो क्यों करते हैं? गर्मी में करते हैं। फैंटिंग से क्या होता है? Maintain, maintain body temperature, maintain body temperature, yes sir, maintain body temperature, they able to maintain the body temperature. समझ में आया क्या? They able to maintain body temperature. Yes sir, smart, smartest. अब आपको, इसका मतलब होता है थर्मो रेगुलेशन, थर्मो रेगुलेशन, टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम भी टंग करता है। तो इतने सारे फंक्शंस मैंने टंग के बताया है आपको। यस सर, तो यहाँ पे टंग होता है वो खत्म हो गया है, टीथ खत्म हो गया है, मतलब माउथ खत्म हो गया है। सलाइवरी ग्लैंड के बारे में हम बाद में ग्लैंड के टाइटल के अंदर पढ़ेंगे। So whenever we'll meet, uh, we'll talk about, we'll talk about what? We'll talk about the pharynx के बारे में बात करेंगे। आई थिंक ये कॉन्सेप्ट क्लियर है और आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है। यस सर, एक इंपॉर्टेंट चीज है जो मुझे आपको बताना है, आ, मुझे आपको ट्रिक बताना है। इधर देखो बच्चों, आज हमने जब मॉर्निंग में लेक्चर स्टार्ट किया था तो ये जो, अ, है, आ, ये इनेमल अमीलोब्लास्ट के द्वारा सिंथेसाइज किया जाता है और ये ओडोन्टोब्लास्ट कुठे गेला, कुठे गेला, हाँ इथे गेला बघा। यस सर, आपको ये समझ में आ जाना चाहिए, है ना। ओडोन्टोब्लास्ट के द्वारा ये किया जाता है। आ, देखो ये इनेमल है, इनेमल में अमीलो आता है, अमीलो, तो आपका ट्रिक बन जाता है ना। इनेमल में अमीलो, अमीलोब्लास्ट इनेमल बनाता है और ये है डेन, डेंटाइन, डो, डोंटो, डोंटो, डोंटो मतलब डेंटाइन, तो ओडोन्टोब्लास्ट डेंटाइन बनाता है और अमीलोब्लास्ट, अ, इनेमल बनाता है। स्मार्ट ट्रिक था। Thank you so much, God bless you. ये ट्रिक है, आप इसको समझ में आ गए और आपको ये ट्रिक लिखना है। या sir, so I think this particular part आज का लेक्चर है वो आपको ब्यूटीफुल तरीके से क्लियर हो गया है। Everything is clear and, uh, ladies and gentleman, this is Vijay Mishra is going to shining off. Take care, goodbye, bye.